नमस्कार मैं डॉक्टर संजय शर्मा सभी सिक्सक साथियों का इनायोस के इस स्टूडिय में स्वागत करता हूँ साथियों अकसर ये सुनने में आता है कि खास तोर पर छोटी जो हमारी पास जो कक्षा हैं उनके अंदर कि बच्चों की भागेदारी और उनका सीखना सभी बच्चों का समान रूप से नहीं हो पाता सबी बच्चे सीख नहीं पाते हैं कुछ कम ज़्यादा सीखते हैं तो इस तरह की स्तिती में एक सिख्षक के लिए चुनोती होती है कि वो अपने कक्षा में बच्चों के भागेदारी और उनके सुखने को किस प्रकार से सुनिशित करें आज की हमारी बात्चीत में हम लोग इस बारे में बात करने का प्रियास करेंगे इस पर चर्चा करेंगे कि हम किस प्रकार से प्रच्चों के भागेदारी को बढ़ाएं और बच्चे की सीखने को सुनिशित करें इससे पूर्व हमें ये समझना होगा कि आखिर हम लोग सीखना किसे कहते हैं और सीखने को समझ लेने के बाद ये जानना बहुत जरूरी है कि सीखना किन-किन कारकों से प्रभावित होता है और चुकि आज की बादचीत हमारे परियावन अध्यन विशे के साथ जूड़ी है तो इसलिए ये भी समझना जरूरी होगा कि परियावन अध्यन से हमारा क्या अभिप्राय है और ये अध्यन क्यों जरूरी होता है जब हम ये जान लेंगे कि इसकी क्यों आउशकता पड़ती है तो निश्चित रूप से हम बच्चों के बागिदारी को बढ़ा पाएंगे और ऐसा कर लेने के बाद बच्चों का सीखना भी सुनिश्चित होगा इसके बारे में भी हम लोग चर्चा करेंगे और इसमें हमारी अपनी क्या भूमी का ये देखना और जानना बहुत मेतोपूर्ण बनता है सीखना जैसा कि आप सब लोग जानते हैं कि एसी प्रक्रिया है जिसके दुआरा वित्ति के वेवार में कुछ खास तरह के हम लोग बदलाव करना चाहते हैं जब ये खास तरह के बदलाव या अपयक्षित बदलाव वेक्ति की जीवन में या बच्चे की जीवन में होते हैं तो निश्चित रूप से ये सीखने की कतिविदी की तरफ बढ़ रहा होता है ये प्रक्रिया सीखने की प्रक्रिया कहला रही होती है अक्सर ये बदलाव इस्ताई होते हैं और इन बदलावों के माध्यम से या इन परिवर्तनों के माध्यम से वेत्ती अपने जीवन में जो लक्षे वो तेह करता है उनकी प्राप्ती के तरफ बढ़ रहा होता है सीखना एक प्रकार से है एक सुविचारित प्रक्रिया है एक योजनाबद प्रक्रिया है एक संग्यानात्मत प्रक्रिया है जिसमें सीखने वाले की भूमिका एक प्रकार से सक्रिये संचेतन और उत्प्ररक्किये होती है अर्तात सीखना एक समय हम कि प्रिकशिक जिसमें शीकने के लिए जिसाकि बताया गया खिक कोई में आपके पास विचार होना चाहिए एक त्यारी होनी चाहिए और एक मांसिक इस्दिति भी उसके साथ जुड़नी चाहिए और जिसमें कुछ खासतर है कि बदलाओ, उस बच्चे में हम देख पाते हैं, और उसके लिए उसका अपना तयार होना और उसका अपना सक्री होना बहुत महतुपून होता है, तो सीखना एक प्रकार से हैं, अक्सर हम लोग सीखने के स्थिति में, हम ये पाते हैं कि बच्चे नकल करके सीखते ह हैं या हम उसे कह सकतें कि वह अनुकरन करके सीखते हैं गलतियां करके हम यह मान कर चलते हैं कि बच्चा सीख रहा होता है और बच्चे इसी प्रकार से सीखते हैं सीखने को समझ लेने के बाद हमारे लिए यह जानना बहुत जरूरी बन जाता है कि हम यह जाने कि कौन-कौन से ऐसे कारक हैं जो सीखने की गति को कम करते हैं या बढ़ाते हैं बोमे का निभाती है यदि आपने अपनी क्रक्षा में बच्चे को सेकने का माहूल दिया है या अपने युस्टे का परिवेश का निर्मान किया है जहाijk बच्चा सीख पाए यहाँ बच्चा समझ पाए तो निश्चित रूप से महाँ पर सीखने की परमपरा ये गतिविदी आगे बढ़ रही होती है जैसा कि सभी सिखसक साती इस बात से परिचित हैं कि सीखने के लिए प्रेना का होना बहुत जरूरी है और ये प्रेना प्राय आंत्रिक हो सकती है या बाय हो सकती है यदि आपनी अपनी क्यक्षा में सीखने में रोचकता का ध्यान रखा है बच्चे के आनंद का ध्यान रखा है बच्चे के सक्रिता का ध्यान रखा है तो निश्चित रूप से ये सब सीखने की गति विद्य को बढ़ा रहे होते हैं सीखने की जो सीखने सिखाने की जो परंपरा है या उसकी जो प्रक्रिया है उसमें एक प्रकार से गती मिलती है और बच्चे सक्क्रिटा से सीख पाते हैं सभी विद्यारती सेखें इसके लिए चुनकि आज की बातचीत हमारी इसी मुद्धे पर है कि जिसमें हम लोगों को ये समझना है कि हमारी कक्षा में सभी बेत्यारतियों की सीखने की स्थिती किस प्रकार बढ़ सकती है सभी बच्चों की सीखने की भागिदारी किस प्रकार बढ़ सकती है ये सब तय होगा जब अगर एक सिक्षक होने के नाते हम इस बात को जाने और माने कि स्कूल में आने से पहले जब बच्चा आपके पास आता है जब बच्चा हमारी कक्षाओं में हमारे पास आता है तो उस बच्चे के पास एक सम्रदि ज्ञान भंडार होता है बच्चा एक कोरिसलेट नहीं होता ऐसा नहीं कि बच्चा कुछ नहीं जानता बच्चे के पास अपने परियाप्त अनुभा हो है हम यह मानें कि ज्ञान का निर्मान और उसका परिमारजन जो है वो समो की रूप में होता है, एक समुत्ता में होता है सभी बच्चे स्वभावी की रूप से जिग्यासू होते हैं वो अपने स्वभाव से कुछ जानना चाहते हैं कुछ करना चाहते हैं अगर एक सिक्षिका होने के नाते हम ये मान लेते हैं कि सभी बच्चों में सीखने का परियाप सामरते होता है, किसी में कम या किसी में ज़्यादा हो सकता है, पर सभी बच्चे सीखने की इस्तिती में होते हैं, स्वभावी इस्तिती में होते हैं यह बहुत मुत्पून बात है कि बच्चे अपने परीवेस से बैत्र प्रकार से सीख पाते हैं जो भी उनका परिवेस है जो भी उनके आसपास का वातावरण है जिससे वhovahचे सीखते हैं बच्ची अपनी कक्षा में जो भी उसने अनुभव किया है उसके उपर बातचीत करते हैं उसका प्रियोग करते हैं उसके उपर चर्चा करना चाहते हैं उन चर्चाओं पर या उन प्रियोगों पर सवाल खड़े करते हैं सोचते हैं खुझ से कुछ करके देखना चाहते हैं यदि अगर ऐसा होता है, तो निश्चित रूप से ये एक बैतर सीखने की स्थिति है, आप कह सकते हैं कि ऐसी कक्षा में अधिगम बहुत स्वभाविक है, एक सिख्षक होने के नाते हमारी ये महतुपुन जिम्मेदारी बन जाती है, कि हम सीखने के लिए बच्चों का अउस अधिगम बढ़ रही होगी, हमारी अगर हम इसा मान कर चलते हैं कि करसा के सभी गतिविदियां बच्चों के लिए है, उसी में इसी को शायद हम ये कह सकते हैं कि यही इसी प्रकार का एक जो गतिविदी का जो तरीका है, वो बाल के अंदरी तरीका है, जिसमें बच्चों क को ध्यान में रखकर गतिविदियों का की आयोजना की जाती है सयोग आत्मक तरीके से सीखना गतिविदी करके सीखना यह अपने आप में सीखना ही है अगर ऐसा करते हैं तो यह खुद से एक बैतर सीखने है या बैतर अधिगम की इस्तिती बन रही होती है तो हम समिदन सिख्षक होने के नाते अगर हम यह मान लेते हैं कि बच्चे को हम अफसर दे रहे हैं बच्चे के लिए बातावरण का निर्मान कर रहे हैं सभी गतिविदियों के केंदर में हमने बच्चों को रखा है सयोग करना या गतिविदी करना ही अपने आप में एक सीखना है अगर हम इतना सोच लेते हैं, इतना मानते हैं तो निश्चित रूप से हम अपनी कक्षा में बच्चों की भागिदारी को सकारात्म रूप से बढ़ा रहे होंगे सीखना क्या होता है? और सीखने के कौन-कौन से कारक हैं ये सब जान लेने के बाद एक महत्वण बन जाता है कि जिस विशम आज हम लोग बात कर रहे हैं परियावरन अध्यन परियावरन अध्यन को समझना बहुत महत्वण है परियावरन से हमारा क्या भीप्राय है? मुल्त है या सामान्य अर्थों में हमारे आसपास के बातावरण को हम परियावरण कहते हैं परियावरण सब्द को गर हम संदी विच्छत करें तो हम यह पाते हैं कि परी मतलब चारो तरप और उसका आवरण मतलब घेरा जो चारोतरप का हमारा घेरा है यह जो परिवेश है यह बच्चे के परिवार से हैं उसके समाज से हैं उसके आसपास की बस्तिया उसके गाउं से हैं उसके मित्र उसके सखा उसके साथी खेत मैदान खलियान पेड़ पोदे नदी पहाड यह सब मिलकर उस बच्चे के परिवा से लेकर नदी पहार तक या तमाम आसपास की चीजें उसमें शामिल है तो निश्चत रूप से परियावरन एक जटिल और लगातार बदलने वाला तंत्र है यह एक जटिल इस्तिति है जिसमें बच्चे का खुद बच्चे का स्वेम का अपनी भागेदारी उसके परिबार उ अपने परिवेस से समझता है तो परियावन अध्यन अपने आप में सीखने का माध्यम बन जाता है परियावन अध्यन सीखने की प्रक्रिया है परियावन अध्यन में बच्चे अपने अनुभवों को आकार दे रहे होते हैं उनको दिशा दे रहे होते हैं तो इस प्रकार बच्चों के अनुभव को दिशा देने में, बच्चों के अनुभव को आकार देने में परियावरण एक ससक्त भूमे का निवाता है, परियावरण अपना एक मजबूत माध्यम की रूप में काम कर रहा होता है। खेति के असपास की चीजें, तमाम बाते हैं और उसकी सामाजिक सांशकर्टिक इस्तितियां, यहाँ तकी बच्चे की भाषा, बच्चे का रहन सेन, बच्चे के संशकर्टि, बच्चे का उठना, बैटना, चलना, बोलना, यह सब उसमें शामिल होता है। तो ये भोतिक, एक प्रकार से जैविक, एक प्रकार से सामाजिक सांस्कृतिक निर्मिती भी है, तो परियावरन, मूलतर इन सबसे मिलकर बनता है, जिसमें बच्चे का अपना होना, बच्चे की अपनी पुरी गतिविधिया, बच्चे के उसके सांस्कृतिक और सामाजिक बाते हैं तो परियावरण इन सब का एक समगरता है इन सब क्या जो कह सकते हैं कि इन सब से मिलकर परियावरण बनता है अगर हम यह समझते हैं एक सिक्षक होने के नाते तो हम यह पाते हैं कि हम इस तरह की गतिविधियां आयुजित करेंगे जिसमें इन सब का समावेश होगा यह दिम ऐसा कर पाते हैं तो हम बैतर परियावन सिक्षन की तरब बढ़ रहे होते हैं एक महतुपुन बात यह है कि आखिर हम परियावन का दिन करना क्यों चाहते हैं जब हम यह जान लेंगे और यह हम सिक्षक होने के नाते हैं अगर हम इस उद्देश्चों को पकड़ पाते हैं तो हम अपनी कक्षाओं में बच्चे के भागिदारी को और बच्चे की जो सीखने की प्रक्रियाएं उनको बैतर बना पाते हैं परियावन का अदिन इसलिए भी आउशक है क्योंकि यह मानते हैं हम लोग कि बच्चे का जो परिवेस है बच्चे का जो आसपास का वातावरन है यही उसके सीखने की पहली पात्षाला है बच्चा यही से सीखना प्रारंब करता है जैसा कि आप सब लोग जानते हैं कि विध्याली में भी सीखता है विध्याली की सीखने के अलावा वो अपने परिवार अपने आसपास अपने मोहले अपने साथियों अपने घर इन सबसे सीखता है तो यह जो परिवेस है यह बाद ही बच्चा मारी पास आता है और इसलिए हम लोग बार-बार इस बात पर ध्यान आकर्शित करते हैं कि बच्चा सीख कर आता है बच्चा अपने अनुभवों को रच कर आता है अपने अनुभवों को गड़ कर आता है और ये परिवेश जो है इसका प्राकरतिक परिवे जो उसका बातावरन उसको समझ पाए, उनके बीच के अंतर संबंदों को समझ पाए, कि ये वो जान पाए कि किस मौसम में कौन से करशी होती है, वो जान पाए कि किस पोधे पर, किस प्रेट पर कौन से फल लगते हैं, कौन से सबजियां लगती है, और इन सबजियों के निर् और यह उत्पाधन का जो सामान है वो बजार में किस प्रकार से जाता है? अगर इनकी बीच में परिवेज़ की घटनाओं के बीच में, अगर वो कार्य करान संबंद को स्थापित कर लेता है, इसको जान जाता है कि इन घटनाओं का कोई ने कोई कारन है, ये घटनाओं इस मि तो परियावन अध्यन बच्ची की सीखने की पहली पाट चला हुई उसके परिवेस को समझाने का काम करता है कारी कारन संबंदों को इस्तावित कर रहा होता है बच्चे में विज्ञानिक दस्टिकों विक्सित कर रहा होता है और यदि हम ऐसा कर पाते हैं तो निश्चित परियावन अध्यन अपने आप में ही जीवन जीना है परियावन का अध्यन करके हम बच्चे में जीवन जीने की जो पद्दती है जीवन जीने का जो कोशल है उसका विकास कर रहे होता है अर्थात परियावन अध्यन जीवन जीना होता है परिवेस के अध्यन के माध्यम से बच्चे में कुछ खास तरह के जो बुन्यादी कोश कोशल हैं हम लोग उसका विकास करते हैं यह कोशल जैसे अवलोकन, ब्रह्मन, सयोगात्म, गतिविदी या अन्य प्रकार की जो चीजें इनसे वो सीखता है तो वो अवलोकन करके अपने ग्यानेंद्रियों का विकास कर रहा होगा, ब्रह्मन करके वो अपने आसपास के परिव शुक्ता मेरी है इस समू में जितना मेरा होना मेतुपूर्ण है उतना ही मेतुपूर्ण मेरे साथी का है मेरे सहपाटी का है मेरे पडोस का मेरे पडोस की आउधारना में भी यही बात से मिल होती है तो यह समुध्या का बोध कराता है परियावरन से हम एक दूसरे की प्रती स समान का जो नजरी आए समान की जो भावन आए उसको हम विक्सित कर रहे होते हैं बच्चों में एक दूसरे की प्रति निरबरता बढ़ती है पर्यावरण का अध्यन जब न केवल विश्यों का समयकन है बलकि ये पद्धतियों का समयकन भी है पर्यावरण का अध्यन न केवल आत्म का आत्म निर्वड़ता है यानि कि सब एक के लिए है और एक सब के लिए है यानि कि मेरा होना उस बच्चे का होना उस पूरे समू के लिए बहुत जरूरी है और समू का होना उस बच्चे के लिए बहुत जरूरी है यही बोध परियावन हमें परियावन का अध्यान का एक बड़ा मकसद है, एक बड़ा उद्धिश्य है, हम परियारवन अध्यान इसलिए भी करते हैं, ताकि बच्चे में खुद से फैसले लेने की भावना का विकास हो, और यदि ऐसा होता है, तो हमारी कक्षा के बच्चों में एक आत्मी विश्वास का निर्मान होगा, या आ और आत्मक बोत के दर्ष्टी कोंड से, एक सर अस्तिव्च्वी के दर्ष्टी कोंड से वो लगातार देखता है, लगातार विच्चित हो रहा होता है, बच्चों का सीखना, आप अपनी करक्षा में बैतर बना सकते हैं, या सुनिशित कर सकते हैं, यदि परिवेश या पर परियावन से सीखना, परियावन के द्वारा सीखना और परियावन के लिए सीखना, यदि हम ऐसा कर पाते हैं, तो हम सभी बच्चों के सीखने को सुनिशित कर रहे होंगे, परियावन, अपने आप में एक माध्यम है, परियावन को सीखना भी सीखना होता है, परियावन के आपने देखा कि सर्दी का मौसम है या गर्मी का मौसम है तो ये गर्मी या ये सर्दी या बारिश बच्चों को क्या सिखाती है सर्दी में उन्हें किस प्रकार के रहन सेन के साथ जाना चाहिए किस प्रकार का बोजन करना चाहिए इस सर्दी के मौसम में कौन-कौन सी फसलें पैदा होंगी ये फसलें इसी मौसम में क्यों पैदा होती है इस प्रकार खास तरह के कपड़े, खास तरह के परिवेश में क्यों पहने जाते है तापमान का घटना, बढ़ना, इसका बड़ी भोगोली की स्तितियों से क्या संबंद बनाता है सरदी की मुसम में तापमान लगातार कम होता है, गर्मी में लगातार बढ़ता है पानी का गरम होना किस प्रकार से समझा जा सकता है यह तमाम बाते हैं जिसके आधार पर हम बच्चे को यानि कि परिवेश अपने आप में एक जरिया बन जाता है, एक माध्यम बन जाता है सीखने और शिखाने का यदि हम अपनी कक्षा में बातावरन को एक प्रकार से विशेवस्तू मानें, बातावरन को एक प्रकार से हम लोग कह सकते हैं कि एक संधर्व बिंदू मानें या एक संधर्व की रूप में उसे समझें, तो इस प्रकार का सीखना बच्चों का अपकी कक्षा में भागिदारी बढ़ाने वाला होगा, इस प्रकार का अधिगम यदि आपके कक्षा में होता है, तो वो बच्चों को प्रभावी रूप से शिखाएगा, एक बैतर रूप से शिखाएगा, जो एक बड़ी चिंता का मामला होता है, कि छोटी कक्षाव में बच्चों को बैतर किस प्रकार से जाए यदि आप ऐसा करते हैं तो निश्चित रूप से आप सीखने सिखाने की परंपरा को बैतर रूप से विक्षित कर रहे होंगे सीखना सुनिश्चित किया जा सकता है और यदि हम इन कुछ खास बातों का ध्यान रखें तो हम यह पाते हैं एक सिख्षक होने के नाते हम अपनी कक्षा में सीखना सुनिश्चित कर सकते हैं बच्चों की भागिदारी को बढ़ा सकते हैं। बच्चे को समझना बहुत ज़रूरी है। CH 미 duraour क्वाओ, बच्चों के सुभाव, निघ। बच्चों के सांस्कृतिक परिवेश को यह दी जानता और समझता है तो निश्चित रूप से वो उन बच्चों की अपनी कक्षा में भागिदारी को बढ़ा रहा होगा एक बहुत बड़ी दिक्कत है हम सिक्सक साथियों के साथ वो यह कि हम बच्चे को अकसर छोटे वैस्क की रूप में समझते हैं हम यह मान कर चलते हैं कि बच्चे को वैस्क होना है और वैस्क होने के तैयारी बच्चपना है ऐसा नहीं है बच्चे के पास अपनी विस्तृत दुनिया होती है बच्चे के पास अपने विचार होता है और निश्यत रूप सी विचार उसके वैसकों के जो विचार है उससे परियाप्त अंतर रखता है बच्चे के पास अपने अनुभाव है बच्चे की अपनी भाषा है एक संब्रद भाषा है और बच्चे के पास अपने खुद के ओजार है ग्यान के निर्मान के लिए अपने अनुबहों को आकार देने के लिए अपने अनुबहों को समझने के लिए अपने विचारों को व्यक्त करने के लिए उसके पास एक कह सकत अपना विचार बच्चे कापना उसको अनुभव बच्चे कि असके सम्रदork पहला दो ऑपने तरीके आगर हो इसा कर लेता है तो वह अपनी काक्शा में बच्टों को बेतर रूप से समावेश कर रहा होगा बेतर रूप से अपनी कक्षाओं के लिए तयार कर रहा होगा और एक सिक्षक का एक मत्पुन दायत्व यह है कि वो यह माने कि सीखना अंतिमुद्देश है उसकी कक्षा में सीखना अगर हो रहा है तो निश्चित रूप से बच्चों की भागिदारी का एक बड़ा प्रमान है हम ये भी मान कर चलें एक सिक्षक होने के नाते खास तोर पर छोटी कक्षों में जैसा कि हमने बताया भी कि कोई भी विदी सीखने की अपने आप में कोई अंतिम विदी नहीं है पर यावन अध्यान में खास तोर पर कोई एक विदी कारगर नहीं होती बच्चे समू में काम करते समय भी एक से अधिक विद्यों से सीख सकता है कोई अवलोकन करके सीख सकता है कोई मुल्यांकन करके सीख सकता है कोई मापन करके सीख सकता है, कोई तर्क बहस करके सीख सकता है, कोई भाषा के मादिम से सीख सकता है, कोई नातक के मादिम से सीख पाता है, या उन घटनां को कर पाता है, कोई खेल के मादिम से सीख पाता है, तो यदि इतनी सारी इस्तितियों को या इतनी सारी विद्यों को अगर हम समावेश करते हैं और सबके लिए हम हमारे पास एक प्रकार का बातावन निर्माण होता है तो हम निश्चित रूप से बच्चों की भागेदारे को अपनी कक्षा में बढ़ा रहे होंगे एक सिक्षक के लिए ये जानना बहुत जरूरी है कि वो ये माने कि सिक्षण और अधिगम केवल कक्षा में ही नहीं होता शिक्षन और अधिगम कक्सा के बहार भी होता है कक्सा के बहार भी बच्चे सीखते हैं विद्याले की जो चार दिवारी है उससे भी उसके बहार भी बच्चे सीख रहे होते हैं घर में चलते हुए, घूमते हुए प्रेड पोदों की पत्यों को तोड़ते हुए, उनको पहचानते हुए, उनके बारे में मनन चिंतन करते हुए, सातियों के साथ खेलते हुए, घर में रोटी को पकते देखते हुए भी बच्चे सीखते हैं यह सब तवाम वो इस्तितिया हैं जहां पर बच्चों को सीखना स्वभाविक होता है। यह स्वभाविकता ही हमें अपनी कक्षाओं के लिए तैयार करनी है। यह स्वभाविकता ही हमें अपनी कक्षाओं में लेकर आनी है। यदि हम ऐसा करते हैं तो हम सीखने के लिए एक म प्रतिसपर्दा के माहौल को कम करते हैं तो निश्चित रूप से आप बच्चों के भागिदारी को बढ़ा रहे होंगे सभी बच्चों को शामिल कर रहे होंगे अक्सर बच्चे बोल नहीं पाते अक्सर बच्चे अपनी बातों को रख नहीं पाते अक्सर बच्चे अपने सवाल नहीं पूछ पाते उसके पीछे जो बड़ा कारण समझ में आया हुई है कि बच्चे की अपने घर की भाषा और पाट्टे-पुस्तकों की भाषा दोने में परियापत अंतर है सिख्षक पाट्टे-पुस्तकी की भाषा को अधिक मेत्व देता है जबकि वो बच्ची के अपनी भाषा जो है, जिसमें अपने विचारों को गड़ता, बुनता और उनको व्यक्त करना चाहता है, उसके लिए कोई जगर नहीं मिल पाती इस कारण से बच्चे कक्सा में बोलने से जिजकते हैं, कक्सा में बच्चे जानते भी बात नहीं कह पाते तो ऐसा हमें इस बात के ध्यान रखना होगा, एक सिक्षक होने के नाते, कि हम बच्चे की भाषा को मेतु को समझे, उसको सम्मान दे बच्चों के लिए सीखना मैतुपूर्ण है बच्चों के लिए बहुत मैतुपूर्ण यह चिंता का मामला न रहे कि वो बैतर नहीं कर पाए वो असफल हो गए उनका प्रियोग सफल नहीं हुआ यह चिंता नहीं हो यह चिंता लगातार कम होंगी यदि हम उनके साती की रूप में खड़े रहें, एक सिक्षक को ये मानना होगा कि वो उन बच्चों के सह करमी है, सहयोगी है, एक साती की रूप में काम कर रही है और आप अपनी कक्षा में बच्चों को पूछने के आजादी देंगे, भयमुक्त बातावन रखेंगे बच्चों को डाटेंगे नहीं, बच्चों को डराएंगे नहीं, तो निश्चित रूप से बच्चे बागीदारी देंगे निश्चित रूप से बच्चे कक्षा में भाग लेंगे, गतिविदी में भाग लेंगे और उनकी इस प्रकार से बैतर शिक्षण अधिगम हो पायेगा कई बार ही देखा गया कि जो सिक्षक अपने बच्चों को अपनी कक्षा के बच्चों को नाम से पुकारते हैं बच्चे और सिक्षकों के बीच में एक बैतर तालमेल होता है बच्चे इसे सिक्षक को पसंद करता है बच्चों का आत्मी विश्वास बढ़ता है और उन्हें खुज से काम करने का अगर अगर अउसर मिलता है तो उनमें एक सकरात्मक्ता का बोध भी आता है बच्चों के अपने अनुभाव जब आपकी कक्षा में शामिल होंगे बच्चों के अपने अनुभाव को आप अपने आज की कक्षा की गतिवीदी का हिस्सा बनाएंगे बच्चों के अनुभाव को आप ब्लेक बोर्ड में लिखते समय मेत्पुन मानेंगे तो निश्चत रूप से बच्चों का आत्मिस्वास बढ़ेगा और एक आत्मिस्वासी बच्चा एक आत्मिस्वासी कक्षा आपको लिए इस बात का संक्यत होगी कि बच्चे बैतर सीख रहे सिक्षक की बड़ी जिम्मदारी बनती है या उसका एक बड़ा गुण बन जाता है जब वह इस बात को माने कि बच्चों को ध्यान पूरवक सुना जाना चाहिए एक सिक्षक होने के नाते यह हमारी जिम्मदारी बनते हैं कि बच्चों के बाद जो कुछ भी है जो कुछ भी हो बताना चाहता है आप उसे उस कक्षा में सुने कक्षा के बहार सुने उसके अपने अनुभवों को बिना खारिच किये उत्सुक्ता के साथ, कोतुहल के साथ जाने क्योंकि बच्चे के लिए उसके अपने अनुभव उसके ग्यान का एक रास्ता बना रहे होते हैं यदि आप ऐसा करते हैं, तो बच्चे को जो हम लगातर बात करते हैं कि जो रचनावादी स्क्षन का जो दस्टे कोण जिसमें हमें मानते हैं कि बच्चा अपने ज्ञान का निर्मान स्वेम करता है, तो आप उसके लिए एक जमीन तयार कर रहे होंगे, उसके लिए बच्चे करने का गूर्ण विक्सित होता है, उनमें फेसले लेने की शमता विक्सित हो रही होती है, अगर आप ऐसा करते हैं, तो साथी साथ, आपकी अपनी कक्षा में बच्चों की भागिदारी है, तो भागिदारी सीखने का सबसे बड़ा संकेत है, सबसे बड़ी कसोटी है, ये भागेदारी बढ़त रही है, इसका मतलब यह है कि इन तीनों का समावेश हो रहा है, इन तीनों का समनवे हो रहा है, यह तीनों एक साथ काम कर रहे हैं, तो बच्चे का मन, बच्चे का मस्तिश्क, बच्चे का सरीर, यदि आपकी करक्षा में है, आपकी करक्षा के साथ काम क सीखने की इस्तितियां का निर्मान हो रहा है सीखने की इस्तितियां बच्चों को प्रोसाइद कर रही है सीखने की इस्तितियां बच्चों को उत्साइद बना रही है उनमें एक लगन का निर्मान हो रहा है और उनका मन कक्षा में लग रहा है वो उस गतिविदी के साथ जुड़ गए हैं यदि ऐसा होता है तो हमारी परियावन की कक्षा में खास तोर पे छोटी कक्षा में आप बच्चों की भागिदारी को बढ़ाते वे बच्चों को सीखने सिखाने की गतिविदी के साथ बैतर रूप से जोड सकते हैं निश्चित रूप से ये एक चुनोदी पूर्ण काम है और इस काम की तैयारी करना एक सिख्षक के लिए बहुत महतुपूर्ण है कि हम सब बच्चों के भागिदारी कैसे सुनिश्चित करें अगे के पंक्ते के बच्चे भाग ले सकते हैं और हम अगे ये इतब संब होगा इन सब इन सब समश्चाओं से तब आप निपट पाएंगे जब आपके तैयारी पूरी होगी एक सिख्षक को अपनी कख्षा के लिए एक खाका त्यार करना होगा योजना निर्मान करना होगा उसको कक्षा में किस विशे पर चर्चा करनी है किस मुद्धे पर से बात करनी है तो उस विशे की प्रकृति को वो समझे साथ ही साथ वो यह भी माने कि कई प्रकार की विदियां आज की बात्चीत में शामिल की जा सकती है हो सकता है कि हम गतिविदी करें हो सकता है कि कुछ बच्चे गतिविदी करें हो सकता है कि पूरी कक्षा बाहर जाकर कुछ देखना चाहे हो सकता है कि पूरी कक्षा किसी और मुद्दे पर भहस करना चाहे हो सकता है कि जो तरीका उसने आस्तेय किया उसकी अलावा बच्चों के पास कोई और नया तरीका हो, कोई और बैतर तरीका हो, जिसे वो इस गतिविदी में जुड़ना चाहते हैं बच्चों की रूची को समझना बहुत जरूरी है बच्चों की रूची को ध्यान में रखते हैं, यदि आप गतिविदियों का आयूजन करते हैं आप पढ़ने पढ़ाने की परंपरा को विक्सित करते हैं, तो निश्चित रूप से बच्चों के भागेदारी बढ़ेगी उन बच्चों को एक स्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत् प्रणाली में आपका सीखना सुनिशित होगा और यदि आप उत्पात की रूप में देखेंगे तो अंत में ही आप ये मान पाएंगे बच्चों ने सीखा है कुछ सवालों के जवाब बच्चों ने दे दिये तो सीखना हुआ ऐसा नहीं है आप अपनी पूरी गतिविदी पर चिंतन करें समिक्षा करें कि आज की गतिविदी को और बेतर कैसे बनाया जा सकता है यदि आप ऐसा करते हैं तो आप खुद भी अपने सक्रिय और सजग अधिगम करता की रूप में काम कर रहे होंगे बच्चों की सहबागिता को बढ़ाने में सिख्षक की महत्वपूर्ण भूमिका होती है जैसा की पूरी बात्चीत में निकल कर आया अगर आप इसकी योजना बनाते हैं, योजना आपके हाथ में होती है, तो निश्चित रूप से आप बहतर सिक्षन अधिगम के तरफ बढ़ रहे होंगे कक्षा में आप संगटन करता है की रूप में काम करते हैं, सब बच्चों की भागेदारी को देखना, उन बच्चों को संसादन मुया कराना, उस काम के लिए वातावरन का निर्मान करना, किसी कानी के माध्यम से, किसी घटना का जिक्र करते हुए, किसी बहार के वातावरन की चर्चा करते हुए, यदि आप ऐसा करते हैं, तो आप अपनी कक्षा में बच्चों के सीखने सिखाने के लिए वातावन तयार कर रहे होंगे, आपका एक बड़ा मैत्वपुन काम है, वह ये कि आप बच्चों को सक्रिय परिय वैक्षा की रूप में देखते हैं, उनके गु होती है, यानि कि आप भी एक लर्नर है, आप भी एक सीखने वाले की इस्तिती में बच्चों के साथ, तो यदि बच्चे और सिख्षक दोनों मिलकर सीखने की भूमिका में होते हैं, ना कि सिखाने की भूमिका में, तो बैतर रूप से सीखने की गतिविदी बढ़ रही होत यदि ऐसा होता है तो ये कुछ इंता की बात नहीं है पर हाँ आप उनके कारणों को जान सकते हैं कि उसने कम भाग क्यों लिया क्या हुआ ऐसा कि उसका उसका बैतर परिणाम नहीं आ पाया तो निश्यत रूप से आप अपनी आने वाली गतिविदियों में उसके तैयारी कर यदि आप ऐसा करते हैं तो आप सक्रिया दिगम करता के रूप में कक्षा में बच्चों के सह बागिता को बढ़ाते हुए सबी बच्चों को सीखने और सिखाने के लिए तयार कर रहे होंगे सबी बच्चों की बच्चों को आप उसमें शामिल कर रहे होंगे यदि ऐसा हो होता है तो एक ऐसा सिख्षक सहयोगी सिख्षक के रूप में या बच्चों को साथी के रूप में जाना जाता है अन्यवाद